हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मिथिलेश कुमार और आपका स्वागत करता हूं Udit Pharmacy के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। आज हम लोग वनस्पति जगत का वर्गीकरण यानी क्लासिफिकेशन ऑफ प्लांट किंगडम का लास्ट लेक्चर कहें तो करने वाले हैं, क्योंकि इस एक्सरसाइज क्वेश्चन का हम लोग पार्ट टू कर कंप्लीट करते हुए पूरा क्लासिफिकेशन ऑफ प्लांट किंगडम खत्म कर देंगे। हमने पूरे क्लासिफिकेशन ऑफ प्लांट किंगडम को थ्योरेटिकली चार लेक्चर में पढ़ाया है, वो आपको देखना है, प्लस दो लेक्चर में हमने पूरा एमसीक्यू करवाया है। इसका पार्ट वन आपको बॉटनी एमसीक्यू वीडियो लेक्चर्स वाले सेक्शन में मिल जाएगा और इसका पार्ट टू भी यहीं पे अवेलेबल हो जाएगा। तो इस तरीके से छह लेक्चर में आपका क्लासिफिकेशन ऑफ प्लांट किंगडम इस तरीके से हम लोग कंप्लीट कर दिए कि आपको अब आपको कोई भी दिक्कत नहीं है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन अगर इस चैप्टर से आता है तो इसी से आएगा और आप बेहतर कर पाएंगे। ठीक है जी, चलिए स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चन को। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, ध्यान से सुनिएगा। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, जैसे क्लासिफिकेशन ऑफ प्लांट किंगडम में आपको टेक्सोनॉमिकल हायरार्की ध्यान रखना है, बाइनोमियल नोमेनक्लेचर ध्यान रखना है, फिर विटेकर का, आर एच विटेकर का जो फाइव किंगडम के सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन है उसको पूरा ध्यान रखना है, प्लस कुछ सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन है तीन, जैसे कि कृत्रिम आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन सिस्टम, फिर है नेचुरल क्लासिफिकेशन सिस्टम जो कि बेंथम एवं हुकर ने दिया था, फिर आपका हो जाता है फाइलोजेनी क्लासिफिकेशन सिस्टम जिन्हें जातिवृत्तीय वर्गीकरण पद्धति। ये सब कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिससे क्वेश्चंस लगातार आएंगे आपके एग्जाम में। जैसे कि आपके नामकरण के से, जैसे कि नामकरण मतलब क्या हुआ, बाइनोमियल नोमेनक्लेचर यानी द्विनाम पद्धति जो जो किसने दिया था, जो किसने दिया था, लीनियस ने दिया था। ठीक है, तो वही बात हो रही है। नामकरण के संबंध में कौन सा कथन सही है, नामकरण के संबंध में कौन सी कथन सही है, तो बाइनोमियल नोमेनक्लेचर से रिलेटेड हमने तीन चार पॉइंट्स आपको बताए थे, वो पॉइंट्स मैं आपको फिर से रिवाइज करा देता हूं कि जब भी होता है बाइनोमियल नोमेनक्लेचर कितने वर्ड्स का होता है, टू वर्ड्स का होता है। फिर फर्स्ट नाम जो होता है वो क्या होता है, फर्स्ट नाम क्या होता है, जेनेरिक नेम होता है यानी जीनस का नाम होता है। और जो सेकेंड नाम होता है दो वर्ड का होता है, उसमें फर्स्ट वर्ड जीनस होता है और सेकंड वर्ड स्पीसीज का नाम होता है, स्पीसीज होता है। जीनस यानी क्या हो गया, जीनस मतलब हो गया वंश, और स्पीसीज मतलब क्या हो गया, जाति। ठीक है, तो जाति का नाम होता है। फिर जीनस का जो फर्स्ट लेटर होता है वो कैपिटल में लिखा जाता है और स्पीसीज का जो फर्स्ट लेटर होता है वो स्मॉल में लिखा जाता है। फिर बोथ नाम्स should be underlined, दोनों जो नेम है वो अंडरलाइंड किए होंगे या तो इटैलिक फॉर्म में होंगे। अगर हाथ से लिखा हुआ है तो अंडरलाइन करेगा, यदि कंप्यूटराइज्ड है तो इटैलिक में लिखा होगा। समझ रहे हो? तो ये कुछ नियम्स हैं जो कि आपको याद रखने हैं, रूल्स हैं वो। आप देखिए इसके ऑप्शन के हिसाब से पूछिए कि कौन सा कथन सही है, मतलब कौन सा रूल सही है। कहने का मतलब है वंश, वंश कहने का मतलब है जीनस, वंश का मतलब क्या हुआ, जीनस। तो जीनस के नाम का पहला अक्षर बड़ा, सही बात है भैया, जीनस के नाम का पहला अक्षर बड़ा तथा जाति के पहला, जाति के नाम का पहला अक्षर छोटा। मतलब इनका कहने का अर्थ है कि यदि जो बाइनोमियल नोमेनक्लेचर है उसमें जो पहला नाम जीनस होता है उसके बाद स्पीसीज होता है, तो जीनस का जो पहला कैपिटल होगा वो लेटर कैपिटल होगा, उसके बाद सब स्मॉल होगा। जी हाँ, ये ऑप्शन आपका सही है। और भी पढ़ लेते हैं। वैज्ञानिक नामों को इटैलिक में छापा जाता है। अरे जो नामकरण कर रहे हैं, जो नाम लिख रहे हैं, वो साइंटिफिक नेम ही तो लिख रहे हैं, है ना। तो वो, वो क्या होता है, इटैलिक में छापा जाता है। जब हम लोग कंप्यूटराइज में छापते हैं तो उसको कैसा करते हैं, इटैलिक करते हैं, ये भी सही है। तीसरा ऑप्शन है वैज्ञानिक नामों को जब हम हाथ से लिखा जाए तो उन्हें रेखांकित करना चाहिए। जी हाँ, अंडरलाइन करना चाहिए, रेखांकित करने का मतलब हुआ। तो जी हाँ, ये हो गया तीनों मतलब क्या है, सही है। मतलब आपका आंसर क्या हो जाएगा, उपरोक्त में से सभी। क्लियर। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हायरार्कियल वर्गीकरण। हायरार्कियल वर्गीकरण यानी हायरार्कियल क्लासिफिकेशन का तात्पर्य है। हमने बताया था हायरार्की वर्ड का मतलब क्या होता है, तो हम बताए थे क्रमानुसार किसी भी चीज़ का अरेंजमेंट करना, सीढ़ी के समान अरेंजमेंट करना, क्रम में अरेंज करना, बढ़ते से घटते क्रम में, बढ़ते से घटते क्रम में या घटते से बढ़ते क्रम में कोई एक क्रम फॉलो करना चाहिए, उसको हम लोग क्या कहते हैं, हायरार्की कहते हैं, सीढ़ी को हायरार्की कहते हैं। तो वहीं पर आप ऑप्शन पढ़ सकते हैं, डिवीजन को वर्गों में विभाजित करना, ऐसा कुछ नहीं बोले हम, वर्ग को गण में विभाजित करना बिल्कुल नहीं, गणों को किलो कुलों में विभाजित करना, ऐसा हमने कुछ बोला था नहीं। हमने क्या बोला था, वस्तुओं को, ऐसा नहीं कि सिर्फ जंतुओं को, किसी भी चीज को हम हायरार्की में अरेंज कर सकते हैं। तो वस्तुओं को एक के बाद एक क्रमानुसार समूहों में रखना क्या कहलाती है, हायरार्कियल क्लासिफिकेशन कहलाती है। क्या कहलाती है, हायरार्कियल क्लासिफिकेशन कहलाती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, फाइकोएरिथ्रिन। फाइकोएरिथ्रिन एंड फाइकोसाइनिन वर्णक किसमें पाए जाते हैं? तो जो फाइकोएरिथ्रिन एवं फाइकोसाइनिन वर्णक है, ये याद रख लीजिए आप, साइनोबैक्टीरिया में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? साइनोबैक्टीरिया में। बहुत इंपॉर्टेंट, ये क्या है? पिगमेंट है। पिगमेंट मतलब होता है वर्णक। कौन से वर्णक होते हैं? फाइकोएरिथ्रिन। क्या होता है? Phycoerythrin, phycoerythrin, phycoerythrin and phycocyanin, phycocyanin C Y A N I N, याद रख लीजिएगा। फाइकोएरिथ्रिन एंड फाइकोसाइनिन किसमें पाया जाता है? साइनोबैक्टीरिया में पाया जाता है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, वर्गीकरण की इकाई होती है। वर्गीकरण की जो इकाई है वो क्या है? तो हमने बताया था ये क्या है, हमारा क्लासिफिकेशन है, टेक्सोनॉमिकल क्लासिफिकेशन है। तो इकाई किसको कहते हैं? यूनिट। इकाई को इंग्लिश में कहते हैं यूनिट, और यूनिट होता है वो जो सबसे छोटा होता है। तो आपको पता है कि सबसे छोटा क्या है, इसमें हमारा स्पीसीज है। और स्पीसीज को हिंदी में हम लोग क्या कहते हैं? जाति कहते हैं। जीनस को हिंदी में क्या कहते हैं? वंश कहते हैं। ध्यान रखिएगा। तो आपका जो स्पीसीज हो गया, जाति हो गया, वो वर्ग वर्गीकरण की इकाई कहलाती है। Unit of the classification is species, and I हम लोग कह सकते हैं कि species is the unit of taxonomy. Taxonomy का मतलब भी वही होता है, वर्गीकरण। क्लियर। चलिए अब हम लोग बात करते हैं जब जाति का नाम वंश के नाम के साथ पुनरावृत्त हो तो क्या कहलाते हैं, क्या कहते हैं। ये हमने थ्योरेटिकल में भी बताया था कि देखिए जाति का नाम यानी जो बाइनोमियल नोमेनक्लेचर लिख रहे हैं तो शुरुआती वर्ड जीनस होता है, सेकंड वर्ड स्पीसीज होता है। जब ये दोनों सेम सेम हो जाए, दोनों सेम हो जाए, पुनरावृत्त मतलब सेम हो जाए, ऐसा तो होना नहीं चाहिए, लेकिन अगर हो जाए तो वो एक अलग टर्म कहलाता है। वो क्या कहलाता है, टॉटोनिम्स कहलाता है। क्या कहलाता है, टोटोनिमस कहलाता है, टोटोनिम्स कहलाता है। जैसे कि एग्जाम्पल में टोटोनिमस का है गोरिल्ला। क्या, गोरिल्ला। गोरिल्ला का साइंटिफिक नेम होता है गोरिल्ला, गोरिल्ला, गोरिल्ला मतलब इसका क्या है, स्पीसीज, जीनस भी वही है, स्पीसीज भी वही है। तो gorilla is the example of tautonym. Clear. तो आपको क्या मैं बोल रहा हूं कि यदि, यदि उसका वंश का नाम और जाति का नाम दोनों पुनरावृत्त हो जाए, रिपीट हो जाए, तो वो क्या कहलाते हैं, टोटोनिमस कहलाते हैं। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, वर्तमान में किसी पौधों पौधे के वैज्ञानिक नाम प्रदान करने के लिए क्या आवश्यक है। कोई भी पौधा है उसका वैज्ञानिक नाम अगर आप, आपको देना है तो क्या आवश्यक है। ये जनरली कॉमन सेंस वाली क्वेश्चन है, आप ध्यान से पढ़ सकते हैं इसको। क्या है, नाम अधिक लंबा नहीं होना चाहिए। जी हाँ, ये भी क्राइटेरिया रखा जाता है कि आप ऐसा नहीं कि दो बीघा का नाम, नाम ही रख दें, जैसे कि जैकलिन फर्नांडिस जैसा एकदम पूरा बड़की का नाम नहीं रखना है। एक सरल भाषा में, सरल मतलब एक छोटा सा नाम रखना है जो कि पढ़ना आसान हो और याद रखना भी आसान हो। नामों का उच्चारण भी कठिन ना हो, आराम से आ, क्या कहते हैं, मतलब समझ रहे हो ना, कुछ ऐसा वैसा नाम ना हो, मतलब थोड़ा सा याद रखना भी आसान हो। बात अलग है हम लोग के लिए वो आसान नहीं होता है क्योंकि वो लैटिन भाषा में रखते हैं तो उन लोगों के लिए, अंग्रेज रखते हैं ना तो अंग्रेजों के लिए ये आसान होता है, हम लोग के लिए नहीं। हम लोग तो भाई नाम लैटिनाइज्ड होना चाहिए, जी हाँ लैटिन भाषा में होना चाहिए, समझ रहे हो। तो लैटिन वाले जो भाषा का ओरिजिनेशन है जहाँ का, वहाँ पे लिए आसान होगा, हमारे लिए तो सरदर्द होता ही है। हम लोग कहाँ आम बोलते हैं, वो लोग मैंगी फेरा इंडिका, उनको मैंगी फेरा इंडिका अच्छा लगता है, समझ रहे हो। हमको लगता है मैंगी फेरा इंडिका कोई बॉलीवुड हीरो का नाम है, समझ रहे हो। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा ही होता है। तो आपका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। ना चाहते हुए भी आपको सभी मारना पड़ेगा क्योंकि उनके अनुसार सही है वो सभी चीज़ें, लंबा नहीं होना चाहिए, उच्चारण कठिन ना हो, प्लस लेटिनाइज ना हो। अगर उनके बस में हो तो इतना लंबा लंबा नाम रख दे, तो उनको लिमिट दिया गया है कि आप लाम लंबा ना, कोई भी पौधा है उसका नाम जो है लंबा नहीं रख सकते, उच्चारण भी बहुत ज़्यादा कठिन नहीं होना चाहिए, और लेटिनाइज्ड तो होना कंपलसरी है। ये तो होना है कि लैटिन भाषा में ही होना चाहिए वो, ठीक है। उपरोक्त सभी आपका आंसर चला जाएगा। ओके, नेक्स्ट है हमारा क्या, प्रोटिस्टा के अंतर्गत सम्मिलित हैं। बताइए प्रोटिस्टा में क्या होता था, आप बताइए। जब five kingdom system of classification हमने पढ़ाया था, इसमें जो भी होगा वो क्या होगा, यूनिसेल्यूलर होगा, और क्या होना चाहिए, यूकैरियोटिक होना चाहिए। क्या होना चाहिए, यूकैरियोटिक होना चाहिए। तो जो भी यूनिसेल यूकैरियोटिक है वो प्रोटिस्टा के अंतर्गत आ जाएगा, प्लस अगर यूनिसेलुलर है तभी आएगा, ठीक है। यूकैरियोटिक यूनिसेलुलर होना चाहिए। तो आपको मैं बता दूं कि आपका जो शैवाल होता है, शैवाल यानी एल्गी, कुछ कुछ एल्गी ऐसे होते हैं, कुछ कुछ एल्गी ऐसे होते हैं, क्योंकि एल्गी जितने भी होते हैं वो यूकैरियोटिक होते हैं क्योंकि ये प्लांट किंगडम के अंतर्गत आता है। और कुछ कुछ एल्गी ऐसे होते हैं जैसे क्लेमाइडोमोनास, क्लेमाइडो, क्लेमाइडोमोनास एक यूनिसेलुलर एल्गी है। क्या है? यूनिसेल्यूलर एल्गी है, यूनिसेलुलर एल्गी है, तो मतलब एक कोशिकीय शैवाल है। तो एक कोशिकीय है, यूकैरियोटिक है, मतलब क्लेमाइडोमोनास प्लांट किंगडम में तो आएगा ही आएगा, लेकिन प्रोटिस्टा के अंतर्गत भी आ जाएगा। तो आपका क्या हो गया, शैवाल भी प्रोटिस्टा के अंतर्गत आ गया। प्लस कवक, कवक भी आप पढ़ चुके हैं कि कवक, कुछ कुछ कवक क्या होता है, यूनिसेलुलर होता है, कुछ कवक मल्टीसेलुलर होते हैं, ये दोनों हो सकता है। तो आपका कवक भी कुछ कुछ कवक किसमें आ जाएगा, प्रोटिस्टा में आ जाएगा। और प्रोटोजोआ तो प्रोटिस्टा का ही पार्ट है, प्रोटिस्टा को ही प्रोटोजोआ कहते हैं। तो आपका आंसर हो जाएगा क्या, प्रोटोजोआ, शैवाल तथा कवक। क्या? प्रोटोजोआ, शैवाल तथा कवक, ये आपका आंसर चला जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, पौधों का कृत्रिम वर्गीकरण प्रस्तुत किया था। आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन में कुछ कुछ वैज्ञानिक थे, जैसे ब्रूनफेल्स थे, लीनियस थे। तो आपको आंसर टिक करना है। देखिए ऑप्शन में क्या मिल रहा है हमें, तो लीनियस ने किया था आर्टिफिशियल सिस्टम। देखिए लीनियस बहुत इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट थे, ठीक है। आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन ऑफ सिस्टम जो दिए थे, कृत्रिम वर्गीकरण पद्धति, वो लीनियस ने ही दिया था। तो लीनियस ने क्या क्या दिया था, two kingdom system of classification इन्हीं ने दिया था, जिसमें कि प्लांट किंगडम और एनिमल किंगडम बताया। बाइनोमियल नोमेनक्लेचर इन्हीं ने दिया था। फादर ऑफ मॉडर्न टेक्सोनॉमी, आधुनिक वर्गीकरण का जनक भी इन्हीं को ही कहा जाता है। और आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन सिस्टम यानी कृत्रिम वर्गीकरण पद्धति भी इन्हीं ने दिया था, लीनियस नहीं दिया था। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग बात करते हैं, क्या विटेकर के पांच जगत वर्गीकरण में यूकैरियोट्स का स्थान है कितने जगत में? तो विटेकर का पांच वर्गीकरण पद्धति देखिए तो five kingdom system of classification जो कि आर एच विटेकर ने 1969 में दिया था, उसमें पांच किंगडम थे। वो पांचों किंगडम के नाम आपको मैं याद रिवाइज कराता हूँ, मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंगी, प्लांटाई, पांचवें नंबर पे एनिमेलिया। ठीक है, Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia. तो उसमें जो शुरुआती जो दो गो थे वो दोनों यूनिसेलुलर थे, और एक था प्रोकैरियोटिक जो कि मोनेरा था, और ये यूकैरियोटिक था जो कि प्रोटिस्टा था। लेकिन जो मल्टी सेलुलर थे और यूकैरियोट्स थे वो कौन कौन से थे, फंगी थे और प्लांटाई थे और एनिमेलिया थे। अब क्वेश्चन देखिए क्या है, यहीं से क्वेश्चन है, यूकैरियोट्स का स्थान है कितने में, कितने में? तो यूकैरियोट्स किस में है, इसमें भी यूकैरियोट्स है, इसमें भी यूकैरियोट्स है, इसमें भी, इसमें भी, मतलब टोटल चार गो में। देखिए पांच जगह था, हमने आपको क्या बताया था, पांच जगत है, पांच में से सिर्फ एक ही जगत ऐसा है, एक के गो, जिसमें कि क्या है, मोनेरा में प्रोकैरियोटिक है। मोनिका ओ my darling, इस तरीके से याद रखिए कि भैया सिर्फ मोनेरा, सिर्फ मोनेरा, मोनिका पे ध्यान नहीं देना है, मोनेरा, सिर्फ मोनेरा है ऐसा जो कि प्रोकैरियोटिक और सब यूकैरियोटिक है। तो आपका क्या आंसर चला जाएगा, चार। आप ऐसे दिमाग लगा सकते हैं कि भैया five kingdom system of classification कितना जगत, पांच जगत, पांच जगत में हमको सर बताइए दिए हैं कि सिर्फ एक के गो में क्या आता है, प्रोकैरियोटिक होता है, तो जो चार गो होगा वो क्या होगा, यूकैरियोटिक होगा। तो आप टक से आंसर कर देंगे। आप कहाँ पे टक दे के कहाँ चला गया पेन, हाँ टक दे के आंसर कर देंगे बी, केवल चार जगत में। इस तरीके से क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, समझे।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, पौधों में लैटिन नाम दिए जाते हैं, क्यों? लैटिन नाम क्यों दिया जाता है? क्योंकि लैटिन क्या है, लैटिन देखिए ऑप्शन पढ़िए, लैटिन भा, सरल भाषा है, संपूर्ण जगत में क्या कहते हैं एक पौधे के लिए ही नाम होता है, यह लिखने में सरल है, दूसरी भाषाओं में अधिकांश नाम सही रहने नहीं होते हैं, ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है। आपको जो लैटिन नाम होता है ये तो आपको भी पता है कि भाई सरल भाषा तो है नहीं, ये बड़ी डिफिकल्ट भाषा है, लेकिन हाँ लैटिन नाम इसलिए दिया जाता है कि पूरे विश्व में आप शायद मैंगो बोले या फिर आम बोले तो सिर्फ इंडिया और पाकिस्तान इधर आसपास के जो एशिया के कंट्री है वहीं पे आपको मिल पाए, आम को समझ पाएंगे। लेकिन अगर आप दूसरे कॉन्टिनेंट में चले जाएंगे, दूसरे देश में चले जाएंगे, कहीं अमेरिका वगैरह, वहाँ पे यदि मैंगो बोले तो अमेरिका में शायद मैंगो ही बोलते हैं, और भी किसी कंट्री में कोने में चले जाएंगे मैंगो बोले तो शायद लोग नहीं समझेंगे। लेकिन मैंगीफेरा इंडिका यदि आप बोलेंगे तो वो गूगल कर लेंगे तो आ, मतलब उनको पता चल जाएगा। मैंगीफेरा इंडिका अगर पढ़े लिखे हो, बायोलॉजी पढ़े हुए, ऐसा नहीं कि कोई वहाँ पे बेगर बेगर समझते हो ना, वहाँ का भिखारी भी रईस होता है, समझ रहे हो ना, तो वहाँ का भिखारी भी रईस होता है। वहाँ के बेगर से जाके पूछोगे भाई मैंगीफेरा इंडिका के है क्या आपके पास, हे तेरा पास मैंगीफेरा इंडिका है, <laughs> सॉरी हमको इंग्लिश उतना बोलने नहीं आता है वो वाला, तो आप क्या बोलेगा, मैंगीफेरा इंडिका तो समझेगा नहीं समझेगा, तो वो क्या समझेगा, आप उसको तो मैंगो ही समझ में आएगा। तो जो पढ़ा लिखा इंसान है ना उसी को समझ में आएगा कि मैंगीफेरा इंडिका क्या है, ठीक है। तो मेरा कहने का मतलब है कि लैटिन नाम जो होता है वो क्या होता है, वो इंटरनेशनल नाम होता है, वो हर जगह एक ही होता है, नाम चेंज नहीं होता, जगह के अनुसार नाम चेंज चेंज नहीं होता है। क्लियर? तो आपका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे कि संपूर्ण जगत में एक पौधे के लिए एक ही नाम होगा। लैटिन नाम कहने का मतलब है पूरे जगत में एक पौधे के लिए नाम सिर्फ एक ही होगा। क्लियर? चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। पौधे का नामकरण विज्ञान कहलाता है। पौधे का नामकरण हम किस पद्धति के अनुसार करते हैं? तो बाइनोमियल नोमेनक्लेचर के कोई भी साइंटिफिक नेम है उस किसके अनुसार हो रहा है अभी? द्विनाम पद्धति, बाइनोमियल नोमेनक्लेचर के अनुसार होता है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? द्विनाम पद्धति। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके लिए लीनियस को श्रेय दिया जाता है? बताइए लीनियस को किसके लिए श्रेय दिया जाता है? हमने दो तीन चीजें पढ़ा रखी है, उसमें से ऑप्शन में देखिए द्विनाम पद्धति के लिए, जी हाँ द्विनाम पद्धति के लिए दिया जाता है। स्वतंत्र अपव्यूहन सिद्धांत, नहीं जी ऐसा कुछ नहीं है। विचारधारा की उत्सर्ज उपार्जित लक्षण वंशागत होते हैं, ऐसा भी नहीं है। सीमाकारक सिद्धांत, ये भी नहीं है। तो आपका ऑप्शन में तो एक ही मिला, लेकिन है तो बहुत चीज़ के लिए, जैसे द्विनाम पद्धति के लिए, आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन के लिए, फादर ऑफ मॉडर्न टेक्सोनॉमी के लिए, तो ये सब चीज़ें हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना है द्विनाम पद्धति जो कि इस ऑप्शन के अनुसार है। ठीक है, नेक्स्ट है वर्गीकरण की मूल इकाई। फिर से क्वेश्चन रिपीट हुआ, वर्गीकरण की मूल इकाई, वहां पे इकाई पूछा था, अब मूल इकाई, तो भाई इकाई यानी यूनिट, और यूनिट उसको कहते हैं जो उस ग्रुप में सबसे छोटा हो। सबसे छोटा क्या होता है, सबसे नीचे क्या था, स्पीसीज था ना, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, स्पीसीज। देखिए स्पीसीज है, यस, जाति, आपका आंसर कट देके मार जाएगा स्पीसीज, जाति। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, बाह्य जीवन विज्ञान बाह्य जीव विज्ञान एक्सोबायोलॉजी निम्न में से किसके अध्ययन से संबंधित है? भाई बाह्य जीव विज्ञान यानी एक्सोबायोलॉजी किससे संबंधित है? तो अब बात करें एक्सोबायोलॉजी, तो अर्थ पे जब हम लोग बात करते हैं अपने ग्रह पे, तो हम लोग हुआ कि इंडोबायोलॉजी, जो कि हम लोग अपने बारे में पढ़ते हैं, अपने अर्थ के बारे में पढ़ते हैं। लेकिन जब अर्थ से अपने पृथ्वी को छोड़कर, अपने ग्रह को छोड़कर किसी अन्य ग्रह पर बायोलॉजी पढ़ते हैं तो उसको हम लोग एक्सोबायोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं? एक्सोबायोलॉजी यानी बाह्य जीव विज्ञान कहते हैं। तो आपका ऑप्शन नंबर वन ही सही हो जाएगा। अन्य ग्रहों पर जीवन से अध्ययन संबंधित क्या कहलाती है? बाह्य जीव विज्ञान कहलाती है। क्लियर? एक्सोबायोलॉजी कहलाती है। पौधों का एक समूह जो किसी रैंक के समान ट्रायट युक्त होता है, पौधों का एक समूह जो किसी रैंक के समान ट्रायट युक्त होता है वह है। हमने बताया था टेक्सोनॉमिकल हायरार्की में समूह का बात कर रहा है, समूह, पौधों का एक समूह जो किसी रैंक के जैसा काम करता है, देख रहे हो रैंक वन रैंक टू, इस तरीके से रैंकिंग हो रहा है ना, रैंक के जैसा काम कर रहा है तो वो क्या कहलाता है? हर एक समूह क्या कहलाता है? एक समूह क्या कहलाता है? हमने बताया था हर एक समूह, हर एक समूह अपने आप में क्या कहलाएगा? टेक्सॉन कहलाएगा। क्या कहलाएगा? टेक्सॉन कहलाएगा। समझ रहे हो क्या कहलाता है? टेक्सॉन। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा? टेक्सॉन। क्लियर? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। पांच जगत वर्गीकरण प्रणाली किसने प्रस्तुत की? पांच जगत वर्गीकरण प्रणाली किसने प्रस्तुत की थी? ये क्वेश्चन है, बताओगे तो हम माथा चूड़ देंगे, माथा फोड़ देंगे। बताओ। बीरबल ने? नहीं भाई, बीरबल कहाँ से आ गया? अरस्तु ने? नहीं। विटेकर ने? जी हाँ, विटेकर ने। विटेकर ने पांच जगत वर्गीकरण प्रणाली को प्रस्तुत किया था। और विटेकर ने कब किया था पांच जगत प्रणाली को? तो बताइए बताइए, 1969 में। विटेकर, आर एच विटेकर नाम के वैज्ञानिक थे जिन्होंने उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में पांच जगत वर्गीकरण प्रणाली को वर्गीकृत किया, जिनके अनुसार पांच जगत होते हैं। उसमें से पांचों जगत के नाम मेरे साथ जो बोलेगा उसको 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 मोनिका से मिलने, सॉरी मो, मोनिका नहीं, मोनेरा से मिलने का मौका मिलेगा, ठीक है, मोनिका से नहीं मिलना है। तो क्या हुआ, मोनेरा, फिर क्या प्रोटिस्टा, फंजी, फंजी नहीं फंगी, प्लांटई, एनिमेलिया, ठीक है। बताओ मोनेरा क्या होता था? तो यूनिसेलुलर प्रोकैरियोटिक होता था, एक एक को प्रोकैरियोटिक होता था, और चारों क्या होता था? यूकैरियोटिक होता था। और जो प्रोटिस्टा क्या होता था? तो यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक होता था। फंगी का क्या खास बात था? यह है तो मल्टीसेलुलर, लेकिन ये मल्टीसेलुलर होता है प्लस क्या हेटेरोट्रॉपिक होता है, इसमें क्लोरोफिल नहीं प्रेजेंट होता है, और इसका सेल वॉल किसका बना होता है? काइटिन का बना होता है, समझ रहे हो। फिर प्लांट है, प्लांट मल्टीसेलुलर है भैया, मल्टीसेलुलर है, इसमें ऑर्गन पाए जाते हैं, और प्लस क्या कहते हैं हम लोग, क्या कहते हैं, इसमें क्लोरोफिल भी पाया जाता है। ये ऑटोट्रॉप्स होते हैं और फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉप्स होते हैं, ये प्रकाश संश्लेषण कर पाते हैं। प्लस एनिमेलिया में क्या है, मल्टीसेलुलर होते हैं, यूकैरियोटिक होते हैं, ऑर्गन प्रेजेंट होता है, ऑर्गन सिस्टम भी प्रेजेंट होता है, प्लस इसमें होलोजाइ हेटेरोट्रॉप्स तो हम लोग है ही, प्लस ये हम लोग क्या है, holozoic type of nutrition show करते हैं, और एक होता है सेप्रोफिटिक, ये दोनों करते हैं। तो इस तरीके से चीजें आपके दिमाग में घपनी चाहिए, ठीक है। मोनिका का नाम तो याद हो गया होगा, भगवान ना करे कोई आपके बैच में नाम हो मोनिका नाम की लड़की, माफ कीजिएगा आज मुंह से निकल गया मोनेरा, मोनिका में कंफ्यूजन हो जाता है यार, लेकिन इंटरेस्टिंग नाम है, गाना मस्त है वो।
नेक्स्ट, लीनियस की द्विनाम पद्धति का अर्थ है कि प्रत्येक जीव का नाम है। लीनियस जो हम लोगों ने द्विनाम पद्धति दिया था उसका नाम क्या, उनके कहने का अर्थ क्या है? जो द्विनाम पद्धति है मतलब दो का अर्थ क्या है वहाँ पे, दो वैज्ञानिकों द्वारा दिया गया नाम, नहीं ऐसा कुछ नहीं है। फिर दो नाम, एक दो नाम लिखा जाना चाहिए, एक लैटिन और दूसरा व्यक्ति का नाम, नहीं ऐसा भी कुछ नहीं है। फिर दो नाम, एक वैज्ञानिक और दूसरा प्रचलित नाम, नहीं ऐसा भी कुछ नहीं है। तो क्या होना चाहिए, एक वंश नाम होना चाहिए, दूसरा जाति नाम होना चाहिए। जी हाँ, पहला जो होना चाहिए वो वंश का नाम यानी जीनस का नाम होना चाहिए। किसका? जीनस। लगता है हमको भी मोनेरा याद कर रही है। जीनस और जाति क्या हो जाएगा, सॉरी <coughs> जाति क्या हो जाएगा, स्पीसीज। आते हैं मोनेरा, आर्की बैक्टीरिया, you bacteria. बताओ तो साइनोबैक्टीरिया में कौन सा पिगमेंट पाया जाता है? अभी हम पढ़ाए थे ना, साइनोबैक्टीरिया में कौन सा पिगमेंट था? फाइकोएरिथ्रिन एवं फाइकोसाइनिन। ठीक, चलो हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, निम्न में से किसमें किसने पौधों का प्राकृतिक वर्गीकरण प्रस्तुत किया? प्राकृतिक वर्गीकरण, नेचुरल क्लासिफिकेशन सिस्टम हमने बता रखा है। नेचुरल क्लासिफिकेशन सिस्टम किसने किया था? बेंथम तथा हुकर ने। किसने? बेंथम तथा हुकर ने। बेंथम तथा हुकर ने, समझ रहे हो? बेंथम, बेंथम, बेंथम। प्राकृतिक वर्गीकरण, natural classification system, natural classification system किसने दिया था? बेंथम एवं हुकर ने। तो नेचुरल देख तो बेंथम, बेंथा हम लोग के घर तरफ ना, हम लोग जो हम लोग का घर है, बेंथा किसको कहते हैं? नट्टा लोग को कहते हैं। बेंथा किसको कहते हैं? नट्टा लोग को। तो नट्टा और नेचुरल, देखो एन ए टी नट्टा, N A T U R L, इस तरीके से याद रख लो। Natural classification N A T A होता है ना, तो एन ए टी ए नट्टा, तो नट्टा माने बेंथा, नट्टा माने बेंथा। हम लोग की तरफ बौना बेंथा इस तरीके से कहते हैं। तो बेंथा क्या हो गया? बेंथा क्या हो गया? नेचुरल क्लासिफिकेशन सिस्टम, याद रह जाएगा। नेचुरल, नेचुरल एन ए टी नट्टा, नट्टा के को, किसको कहते हैं? बंथा कहते हैं, बेंथा को। तो बेंथा हो गया, बेंथम एवं हुकर क्या हो गया? नेचुरल क्लासिफिकेशन सिस्टम दिया था। क्लियर? इस तरीके से याद रख लीजिए, किसी तरीके से याद रख लो, ये चैप्टर रटने वाली है, ठीक है, याद हो रहा है तो बढ़िया है। पादप जगत के सबसे प्राचीन सदस्य निम्न में से किसे माना जाता है? तो बताइए पादप जगत में कितने डिवीजन हैं? कितने डिवीजन है? पांच। कौन कौन सा बताइए? प्लांट किंगडम को किसने बांटा गया बताओ? प्लांट किंगडम, क्रिप्टोगेमिया, फेनरोगेमिया तो बांटा गया, लेकिन डायरेक्टली आप उसका डिवीजन बताओ। प्लांट किंगडम कौन कौन सा था मैं बताता हूँ। सबसे पहला क्या था बताओ? थैलोफाइटा। क्या था? थैलोफाइटा, जिसको हम लोग एल्गी कहते हैं, थैलोफाइटा। इसमें मेनली क्या आता है? एल्गी आता है, थैलोफाइटा। इसको हम लोग ब्रैकेट में A L G A E algae लिख देते हैं, ठीक। दूसरा क्या था? दूसरा क्या था? ब्रायोफाइटा, ब्रायोफाइटा।
तीसरा क्या था? थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा। उसके बाद क्या था? टेरिडोफाइटा, टेरिडोफाइटा क्या हो जाएगा? टेरिडोफाइटा। उसके बाद क्या हो जाएगा चौथा नंबर में? क्या हो जाएगा? जिम्नोस्पर्म। क्या हो जाएगा? जिम्नोस्पर्म। और पांचवा क्या हो जाएगा? एंजियोस्पर्म। क्या हो जाएगा? एंजियोस्पर्म, एंजियोस्पर्म, ठीक है, जिम्नोस्पर्म एंड एंजियोस्पर्म। अब हम लोग बात करने वाले हैं जिम्नोस्पर्म एंजियोस्पर्म की बात है, तो अब आप हमें बताइए ये कि जो प्लांट किंगडम है इसमें सबसे प्राचीनतम कौन सी होगी। हमने बता रखा है कि ग्रोथ कुछ इस प्रकार से होता है, कोई भी चीज़ का ग्रोथ कैसे होता है? ऐसे होता है ग्रोथ। मतलब क्या हुआ कि पहले जो सबसे पहला होगा वही ना प्राचीनतम होगा। और सबसे पहला है क्या हमारा? सबसे पहला है क्या हमारा? तो हमारा है थैलोफाइटा। तो सबसे प्राचीनतम क्या हो जाएगा? थैलोफाइटा। उसके बाद क्या? ब्रायोफाइटा। उसके बाद क्या? टेरिडोफाइटा। उसके बाद क्या? जिम्नोस्पर्म। उसके बाद एंजियोस्पर्म। सबसे विकसित होता है एंजियोस्पर्म, समझ रहे हो? तो इस सीक्वेंस में है। तो आपका जो पादप जगत का सबसे प्राचीन सदस्य हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? थैलोफाइटा हो जाएगा। क्लियर? और थैलोफाइटा का मतलब क्या होता है? वो थैलस का बना होता है, उसका बॉडी कैसा होता है? थैलस जैसा। और थैलस मतलब क्या? थैला। थैला मतलब क्या? थैलस मतलब क्या? उसके बॉडी में ना ना ही लीफ का पता चलेगा, लीफ नहीं, बड ना ही स्टेम, ना ही रूट, मतलब कुछ का पता नहीं चलेगा। उसका जड़, तना, पत्ती है कौन, बस पूरा बॉडी रहेगा, आप आइडेंटिफाई नहीं कर पाओगे कौन सा जड़ है, कौन सा तना है, कौन सा पत्ती है, ठीक है। उसको हम लोग थैलोफाइटा कहते हैं। क्लियर? और उसमें से जो शुरुआती तीन गो होता है उसको किसमें बांटा गया है? शुरुआती जो तीन गो होता है ये टेरिडोफाइट तक, टेरिडोफाइट तक वो क्या होते हैं? क्रिप्टोगेमिया होती हैं। क्या होती हैं? क्रिप्टोगेम्स। क्रिप्टोगेम्स किसको कहते हैं? जिसमें कि पुष्प और बीज नहीं बनता है, जिसमें कि फूल और बीज नहीं खिलता है। और ये दोनों क्या हो गया? फेनेरोगेम्स हो गया। फेनेरोगेम्स, फेनेरोगेम्स किसको कहते हैं? जिसमें कि क्या होता है? पुष्प और बीज लगता है, ठीक है। तो क्रिप्टोगेम्स और फेनेरोगेम्स, क्वेश्चन ऐसा आता है कि क्रिप्टोगेम्स के अंतर्गत कौन कौन से हैं? तो तीन हैं, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा एंड टेरिडोफाइटा। और फेनेरोगेम्स के अंतर्गत कौन कौन से? जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। क्लियर? चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन ही वही है, लो आ गया। फिर कहता है निम्न में से कौन सा क्रिप्टोगेम्स नहीं है? बताओ क्रिप्टोगेम में कौन सा नहीं है, था कौन कौन सा? तो शुरुआती जो तीन गो था क्रिप्टोगेम्स में था, शुरुआती तीनों का नाम क्या था? थैलोफाइटा, फिर क्या था? ब्रायोफाइटा। मैं बार बार क्यों लिखता हूं? ताकि आपको किसी तरीके से याद हो जाए। और आप भी लिखिए टेरिडोफाइटा, टेरिडोफाइटा आप भी लिखिए टेरिडोफाइटा। फिर जो और क्या कहते हैं, और क्या था, और नीचे ये तीनों क्या था, ये क्या था, तीनों क्रिप्टोगेमिया थे। और जो नीचे में था जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म वो क्या थे, फेनेरोगेम्स थे। तो जो पूछ रहा है क्रिप्टोगेम्स कौन सा नहीं है, मतलब ये तीनों तो आंसर में नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ये तो होता ही है। तो आपका सवाल तो किस में आता है, थैलोफाइटा, तो ये छट गया, ब्रायोफाइट तो क्रिप्टोगेम्स है, टेरिडोफाइट्स भी क्रिप्टोगेम्स है, तो जिम्नोस्पर्म क्या है, एक फेनेरोगेम्स है, तो यहाँ क्रिप्टोगेम्स नहीं होगा। तो आंसर हो जाएगा आपका क्या, जिम्नोस्पर्म। क्लियर? कौन सा क्रिप्टोगेम्स नहीं है, तो आपका आंसर हो जाएगा जिम्नोस्पर्म। क्लियर? चलिए आज का क्वेश्चन यहीं तक था। इस तरीके से हमने क्लासिफिकेशन ऑफ प्लांट किंगडम को आपके लिए बेहतर बनाने की कोशिश की है। आपके जो अरिहंत वाले बुक के एक्सरसाइज में कुछ क्वेश्चन आलतू फालतू भी दिए हुए हैं, जिसके के जैसे कि ओस्टवाल्ड का आपको क्लासिफिकेशन नहीं पढ़ना है, वो B M S C B S C level में पढ़ा जाता है, हम लोग अभी पढ़ रहे हैं, तो वो सब चीज़ें आपको अभी नहीं पढ़ना है, ठीक है। वो सबसे क्वेश्चन आएंगे नहीं, जिससे क्वेश्चन आएंगे जो चीज़ें आपके बुक में देना चाहिए था वो दिया नहीं था तो मैंने ऐड कर दिया, प्लस कुछ क्वेश्चंस भी फालतू दिए हुए थे तो उसको भी छाँट छाँट के मैं पढ़ाता हूँ आपको। और जो जो पढ़ा रहा हूँ, देखो एक मेंटर होने का यही तो फ़ायदा है कि अपना एक्सपीरियंस के अनुसार मैं चीज़ों को छाँट सकता हूँ, आपको पता नहीं चलेगा। जब भी मैं मैं खुद अपनी एंट्रेंस की तैयारी कर रहा था, मैं भी नहीं छांट पाता था क्या इंपॉर्टेंट है क्या नहीं इंपॉर्टेंट है, लेकिन तो मैं अपने टीचर की बात मानता था। तो आप अभी मेरा बात मानो, जो जो मैं पढ़ा रहा हूँ वैसे वैसे पढ़ते जाओ, आपका बायोलॉजी में अगर उतना कर लिए तो 40 से 45 क्वेश्चन कोई नहीं काटेगा, कोई नहीं काटेगा। और 50 में 50 तो क्वेश्चन मेरे से भी नहीं बनता भाई, मैं भी क्यों तारीफ करूं, 50 में से 50 क्वेश्चन ऐसा नहीं है कि मैं बना ही दूं, हो सके मेरा से भी 45 44 45 50 क्वेश्चन तक बन, मतलब 45 46 तक ही बन पाएगा। कुछ 3-4 क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते ही एग्जाम में, इसलिए डाला जाता है ताकि वो आपसे बने ना, ठीक है। क्योंकि बायोलॉजी किसी भी सब्जेक्ट्स का अथाह सागर है, पढ़ते जाओगे पढ़ते जाओगे तो भाई डीप प्लांट किंगडम को ही पढ़ो, 15 लेक्चर में पढ़ते रहो, क्या गारंटी कोई 15 लेक्चर में तुम पढ़ोगे और उसी में से क्वेश्चन आ जाएगा, उससे बाहर चला गया तो क्या करोगे। तो इसीलिए कोशिश करो कि मेरा उस 5 क्वेश्चन को छोड़ ही दिया जाए, जो 45 के बाद जो क्वेश्चन है ना 5 को, जो कि नहीं बनाने के लिए डाला जाता है, बेकार क्वेश्चन डाला जाता है, एकदम हार्ड डाला जाता है, उसको छोड़ दो। जो शुरुआती 45 है कम से कम उसको तो पकड़ो, उसी से तो सिलेक्शन होना है, समझ रहे हो। तो इस तरीके से पढ़ते हैं, ठीक है। ये है हमारा माइंड गेम, समझ रहे हो। इस तरीके से हम लोग दिमाग खोपड़िया लगाते हुए स्मार्ट स्टडी करो, सिलेक्शन पक्का होगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग स्टार्ट करेंगे digestive sorry respiratory system zoology में एक चैप्टर, और इस संडे में आपका क्लासिफिकेशन ऑफ प्लांट किंगडम तो कंफर्म रहेगा, रट लो, ठीक है। चलिए संडे के टेस्ट में, ओके। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद, ओके बाय बाय।